दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम कवर करेंगे 2 अप्रैल की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में हम कवर करते हैं 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कल की वीडियो से क्वेश्चन पूछूंगा, जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना होगा। क्वेश्चन है, हाल ही में किसने कैप्टिव रोजगार योजना की शुरुआत की है? तो इसका आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। दुनिया का तीसरे और भारत का दूसरा सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम किस उद्योगपति के नाम पर बनेगा? अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पहले से पता है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। पहले क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा अनिल अग्रवाल, यानी कि डी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आता है कि शहर में देश का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनने के लिए एच जेड एल और राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन ने एम ओ यू साइन किया है। तो दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों सही उत्तर रहेगा किस शहर ने? जयपुर शहर ने, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। तो ये भी आपको याद रखना है। किस मंत्रालय ने centre for processing accelerated corporate exit को मानेसर हरियाणा में स्थापित किया? तो तीसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा कॉरपोरेट मामलों का मंत्रालय, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर आता है, अमेरिका के पहले पूर्व राष्ट्रपति का नाम बताइए जिन पर क्रिमिनल केस चलेगा। तो चौथे क्वेश्चन का जो सही उत्तर रहेगा दोस्तों, आप लोग फोटो देख ही सकते हैं, डोनाल्ड ट्रंप, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, केंद्र सरकार ने एक हज़ार शहरों को तीन स्टार कचरा मुक्त शहर बनाने लक्ष्य क्या तय किया है? तो कचरा मुक्त शहर बनाने के लिए लक्ष्य क्या रखा गया है दोस्तों? पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा अक्टूबर 2024 रखा गया है, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। देखिए, अगर आपको PDF Download करनी है तो Only Top Study App को download करिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिए और करंट अफेयर PDF वाले सेक्शन में जाकर के आप लोग PDF ले सकते हैं। जो हमारी पेड PDF है दोस्तों 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की, जो कि एक मास्टर PDF है, आप चेक किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आपको लूसेंट या कोई भी इक्विवेलेंट बुक पढ़नी पड़ती है, तो आप हमारी ये 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF पढ़ लेना, आपको कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस PDF में आपको history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK सब कुछ मिल जाएगा और ये मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ की PDF है।
और इसे आप हमारी वेबसाइट और व्हाट्सअप नंबर दोनों से ले सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है। छठा क्वेश्चन दोस्तों क्या कह रहा है, देश का पहला क्वांटम कंप्यूटिंग आधारित टेलीकॉम नेटवर्क लिंक कहाँ शुरू हुआ? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? छठे क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दिल्ली, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। ये आपको याद रखना है भाई, ठीक है। सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में दूसरी G twenty tourism working group की बैठक कहाँ होगी? तो सातवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है सिलीगुड़ी, यानी कि राइट आंसर इज सी. तो सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने आ, लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी किया है? तो आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? तेलंगाना, यानी कि यहाँ पर सही आंसर ए हो जाएगा। ये भी अच्छा क्वेश्चन है। नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में दिल्ली इंटरनेशनल ओपन शतरंज खिताब किसने जीता है? तो नौवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा बिल्कुल अरविंद चिदम्बरम, यानी कि right answer is option C. ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार म्यांमार के शरणार्थियों को निर्देशित केंद्रों पर रखेगी? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा? तो दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, मणिपुर की सरकार, तो यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, कौन सा राज्य हाल ही में 100 परसेंट रेलवे नेटवर्क विद्युतीकरण प्राप्त करने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है? देखिए, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है 10 मिनट में 20 करंट अफेयर और आप रेगुलर देखते हैं तो लाइक का बटन जरूर प्रेस किया करें, इससे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। और अपने दोस्तों को या भाई बहन जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, किसी भी एग्ज़ाम की करते हैं, तो आप ये वीडियो ज़रूर शेयर कर दिया करें, क्योंकि कम समय में आपका पूरा करंट अफेयर इस वीडियो से कवर हो सकता है। तो ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा हरियाणा, यानी कि ए राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, हाल ही में किस राज्य की कांगड़ा चाय को यूरोपीय जीआई टैग मिला है? तो बारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल हिमाचल प्रदेश, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, आरबीआई स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा आरबीआई का स्थापना दिवस दोस्तों किस तारीख को मनाया जाता है? तो एक अप्रैल को, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा तेरहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, हाल ही में किसे कलकत्ता हाईकोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल टी एस शिव गणम, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा भाई, 14 का सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 15 है, हाल ही में किसने अपनी पहली पुस्तक why can't elephants be red लिखी है? तो पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? वाणी त्रिपाठी दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि C is the right answer. Question number 16 है, हाल ही में किस राज्य ने स्पेस सिस्टम डिजाइन लैब का उद्घाटन किया गया है? तो सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों गुजरात, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17 है, हाल ही में हीरो मोटर कॉर्प का सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा निरंजन गुप्ता को, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 17 का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 18 है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने चाय बागानों को विशेष प्रोत्साहन के रूप में चौंसठ करोड़ रुपए वितरित किए हैं? तो अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा असम, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, हाल ही में टाटा पावर ने किसे एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया आ, किया है? तो 19वें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा परवीर सिन्हा, यानी कि सी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, हाल ही में उत्तर प्रदेश में कहाँ सेरीकल्चर मेले का उद्घाटन किया गया है? तो 20वें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गोरखपुर, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा 20वें क्वेश्चन का सही उत्तर। मेरे प्यारे दोस्तों, ये तो थे हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के क्वेश्चन के बारे में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने शिक्षा और रोजगार में 10% ई डब्ल्यू एस कोटा अधिसूचित किया है? तो इसका जो आंसर है वो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा और जो इसका सही उत्तर रहेगा वो मैं आपको कल आ, कल की वीडियो में बता दूंगा। ठीक है, आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, पहले संविधान संशोधन में क्या जोड़ा गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। पाँच सेकंड का समय आपको दिया जाता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, पहले संविधान संशोधन में क्या जोड़ा गया था? नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था कि 31 मार्च 2023 को सोलहवें आईपीएल 2023 का पहला मैच किन टीमों के बीच खेला गया? तो राइट आंसर रहेगा गुजरात और चेन्नई के बीच खेला गया, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा।
अगर आप लोग इस वीडियो की आंसर सहित PDF Download करना चाहते हैं तो Only Top Study App को डाउनलोड करिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिए और करंट अफेयर PDF वाले सेक्शन में जाके डाउनलोड कर सकते हैं। पेड PDF जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों, हर एक परीक्षा को कवर करती है, जिसमें आपको लूसेंट या कोई भी वैसी बुक पढ़नी पड़ती है, तो आप लोग केवल इस PDF को पढ़ लेना, कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है। और ये मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में आपको history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK सब कुछ मिल जाता है हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर पे जा करके। क्लासेस के टाइमिंग को नोट करिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई वीडियो मिस ना हो। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना।